हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गूगल और आपको transit Pixels की एक और नई वीडियो में स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं, बेसिकली हम मास्किंग वाली जो लास्ट वीडियो था उसमें जो इफेक्ट मैंने अप्लाई किया था इस कम्युनिटी पोस्ट के स्क्रीनशॉट के ऊपर, इसे आज हम इस वीडियो में रिक्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों में से बहुत लोगों ने हाँ कहा था जब मैंने आपसे पूछा था कि इसके ऊपर एक वीडियो चाहिए आपको या फिर नहीं। तो फाइनली आज इस वीडियो में हम इसे रिक्रिएट करेंगे, तो इस वीडियो को आप जरूर एंड तक देखिएगा। बाय the way, जो मास्किंग वाला वीडियो है इसका अभी काम कंप्लीट नहीं हुआ है, बस इंट्रो के आसपास ही काम हुआ है इसमें, और मैं आपके लिए एक और नई वीडियो बना रहा हूँ। तो बेसिकली यहाँ पे एक ब्लैक वीडियो लेयर है जिसका ट्रांसपेरेंसी मैंने घटा दिया था और इसके ऊपर हमारा एक After Effects का कंपोजिशन है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इफेक्ट्स कंट्रोल के अंदर इसमें सिर्फ एक ड्रॉप शैडो ही अप्लाई हुआ है, बस ये वाला। इस पर हमने प्रीमियर प्रो से कोई ज़्यादा इफेक्ट को अप्लाई नहीं किया है। तो भी आपको अच्छी तरीके से दिखाने के लिए मैंने जिस तरीके से उसे बनाया था आपको एग्जैक्टली वो तरीका दिखाने वाला हूँ। तो ये था हमारा ओरिजिनल कंपोजिशन जो कि After Effects में था, और ये थे कुछ इफेक्ट्स, और इन सभी को मैं भी आपको रिक्रिएट करके दिखाने वाला हूँ। तो अभी हम ले जाते हैं एक न्यू प्रोजेक्ट जिसका नाम हम रख देंगे कुछ भी, लिटरली कुछ भी रख देंगे इसका नाम। और जो स्क्रीनशॉट था मेरा उससे मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे ही रखा हुआ था। तो फर्स्ट मैं एक सीक्वेंस क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे सिंपली एक कलर मैट ले रहा हूँ कुछ इस टाइप के कलर का, और ये जो हमारा स्क्रीनशॉट है उसे हम सिंपली यहाँ पे रख देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपल सा हमारा एक टाइमलाइन बन गया है। तो अभी आपको क्या करना है, आपको प्रीमियर में जो इफेक्ट्स मिलेंगे इसके लिए वो काफ़ी लिमिटेड है। जैसे कि आपको बस बेसिक 3D ही यहाँ पे मिलेगा ये वाला, इससे ज़्यादा आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। बाकी जो इफेक्ट्स हमने वहाँ पे यूज़ किया था वो आपको प्रीमियर प्रो के अंदर नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सिंपली राइट क्लिक करना पड़ेगा अपने लेयर पे, एंड यहाँ पे replace with After Effects composition पे आपको क्लिक करना है। देन आपका After Effects ओपन हो जाएगा और आपको ऐसे डायनामिक लिंकिंग के लिए सेम वर्जन का After Effects चाहिए, और अगर आप साउंड वगैरह एडिट करना चाहते हैं तो सेम वर्जन का ऑडिशन आपको चाहिए होगा। देन यहाँ पे आपको इस प्रोजेक्ट के लिए नाम पूछेगा अपने आप ही, यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ सिंपली कुछ भी, देन सेव, और आपका जो सिलेक्टेड लेयर था वो यहाँ पे आ चुका है। अगर आप यहाँ पे अभी कुछ भी करते हैं, जैसे कि अगर हमने यहाँ पे टेक्स्ट लिख दिया जी एच, ओके, और अगर आप यहाँ पे आते हैं तो आप देख सकते हैं ये रियल टाइम में यहाँ पे अपडेट हो रहा है। अगर हम इसे हटा देंगे तो ये भी यहाँ से हट जाएगा। ये दिखा इसलिए रहा है क्योंकि इसका मीडिया कैश फाइल अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। अगर आप कंट्रोल एस प्रेस करके सेव करते हैं तब ये हो गया होगा। जब आप इसे रेंडर करेंगे या फिर और कोई चेंजेस करेंगे तो ये हट गया होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी टाइमलाइन प्ले नहीं हो रहा है तो लाइव प्रीव्यू आपको दिख रहा है, इस वजह से वो जी एच वाली टेक्स्ट यहाँ पे दिख नहीं रहा है। ओके एनीवेज, अब ये जो हमारा स्क्रीनशॉट है यहाँ पे मैंने इसके ऊपर कुछ लाइटिंग से अप्लाई किया था जो कि आपको जनरेट के अंदर CC Light Rays में मिल जाएगा।
तो ये जो CC Light Rays था उसका जो पॉइंट्स है आप इस तरीके से उन्हें चेंज कर सकते हैं, उनका पोजीशन वगैरह को। तो मैंने इसे सिंपली यहाँ पे रखा हुआ है, आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। कुछ इस तरीके से एक पॉइंट मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। मुझे तीन पॉइंट्स चाहिए तीन फिंगर्स के लिए, तो मैं सिंपली और दो को भी यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इफेक्ट्स कंट्रोल के अंदर मैंने जो तीन इफेक्ट्स यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऐड किया था इस लेयर पर, वो सारे के सारे ऐड हो चुके हैं, यहाँ पे हमें शो हो रहे हैं CC light layer and two and three के नाम से। तो अभी आपको क्या करना है, सिंपली इन सभी का पोजीशन को पहले तो सेट कर देना है। जैसे कि मिड के लिए मैं अभी CC Light Rays यूज कर रहा हूँ और CC Light Rays 2 का जो पोजीशन है मैं उसे लेफ्ट को लाना चाहता हूँ कुछ इस जगह पे। और अभी भी यहाँ पे और एक इफेक्ट बचा हुआ है जो कि सीसी लाइट लेयर 3 है, इसका भी हॉरिजॉन्टल पोजीशन अभी हम चेंज कर देते हैं। तो मैंने कुछ इस तरीके से इन तीनों को अपने अपने जगह पर अलाइन कर दिया। तो आपको याद होगा कि ये सब एनिमेटेड थे और इनका इंटेंसिटी वगैरह और जैसे बहुत सी चीजें चेंज हो रहे थे। तो वैसी इफेक्ट के लिए आपको सबसे पहले तो इनमें की फ्रेम एनिमेशन को ऑन करना पड़ेगा, जिसे कि आप यहाँ पे जो वॉच का साइन आपको दिख रहा है इससे आप ऑन कर सकते हैं। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे तो एनिमेशन आपका ऑफ हो जाएगा। मैं भी सिंपली यहाँ पे इनका इंटेंसिटी, रेडियस और रैप सॉफ्टनेस को आप कर भी सकते हैं ऑन और नहीं भी कर सकते हैं, आपका मर्जी है ये। उसका भी इफेक्ट मैं आपको आगे दिखा दूंगा। तो मैं भी क्या कर रहा हूँ, इन तीनों में इंटेंसिटी एंड रेडियस का की फ्रेम एनिमेशन एनेबल कर रहा हूँ। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक एक करके ही तीनों का चेंज करें। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक ही इफेक्ट पे लगा के उसे और दो बार भी अप्लाई कर सकते हैं और सिंपली उनके बीच जो एनिमेशन है उनके इंटरवल को या फिर उन्हें टाइमलाइन पे थोड़ा फिसला के भी आप उन्हें डिफरेंट टाइप की लुक्स दे सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं कुछ इस तरीके का इफेक्ट बना रहा हूँ। टाइमलाइन पे यहाँ पे उसका इंटेंसिटी डाउन, देन इस जगह पे आने के बाद इंटेंसिटी थोड़ा अप हो जाएगा, इस जगह तक थोड़ा डाउन, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ही अप हो जाएगा। हाँ, और एक चीज़, इसका जो शेप है उसे भी आप चेंज कर सकते हैं, या तो राउंड कर सकते हैं या फिर स्क्वायर। और रैप सॉफ्टनेस जो होता है वो यहाँ पे जो लाइट रेज जा रहे हैं उनके एजेस कितना शार्प या फिर सॉफ्ट होने वाले हैं उसे डिफाइन करता है। और आपको यहाँ पे कलर ट्रांसफर मोड को आर्ट पे ही रखना है। हमारा एनिमेशन कुछ इस टाइप से बना हुआ है यहाँ तक। तो अभी मैं इसका इंटेंसिटी को और थोड़ा डाउन कर रहा हूँ और यहाँ पे एक जोर से बम्प होगा, देन हाँ, यही तक ही रखते हैं। ओके, अभी मैं इसे ऑटो पे सेट कर रहा हूँ। ओके, तो अभी देख सकते हैं आप ये जो लाइट इंटेंसिटी है कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी आपको ये कंटिन्यूस चल रहा है तो आपको थोड़ा जिटर टाइप का लग रहा है एंडिंग में और स्टार्टिंग में, बट हमारा जो फाइनल कंपोजिशन होगा वहाँ पे ये चीज़ नोटिसेबल नहीं रहेगा। तो मैं उन दोनों को मिलाना नहीं चाहता हूँ। देन आपको इनका जो रेडियस है उसे आपको चेंज करना है, जैसे कि यहाँ से यहाँ तक आने तक रेडियस आपको कुछ इस तरीके से चेंज करना है। आप रेडियस को भी बहुत ही आसानी से एनिमेट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। बहुत ही सिंपल सा चीज़ है, आपको बस थोड़ा सा ही दिमाग लगाना है और आप बड़े आसानी से इसे कर सकते हो। तो मैं भी इसका रेजोल्यूशन थोड़ा घटा रहा हूँ ताकि आपको सही से दिखा सकूँ। तो अभी हमारा ये जो मिड वाला फिंगर था इसका तो एनिमेशन बन चुका है। अभी हमें सिंपली इन दोनों का भी बना देना है, या फिर अगर आप चाहो तो एक और काम भी आप कर सकते हो। ये जो दोनों इफेक्ट्स हमने यहाँ पे अप्लाई किया था वहां से ड्रैग ना करते हुए इस इफेक्ट को ही कॉपी कर सकते हो। तो अभी मैं यह पार्ट स्किप करने वाला हूँ। तो आप कुछ इस तरीके से इस इफेक्ट को बना सकते हो आपका टाइम देके। मुझे बस आपको ये चीज़ समझाना है तो मैं इतना ध्यान नहीं दे रहा हूँ यहाँ पे, बट आप अपना टाइम देके इसे कर सकते हो। और मुझे पता है कि इनका अभी जो लाइट है वो इन दोनों में ज़्यादा आ रहा है और इसमें कम आ रहा है, तो उसे भी थोड़ा सही कर लेते हो। एक्चुअली इसका रेडियस ही ऐसा है, अभी हम उसे थोड़ा बैलेंस कर देते हैं। ओके, अभी काफ़ी सही लग रहा है। तो अभी अपना टाइम देके और भी बेहतर बना सकते हो। मैंने यहाँ पे इसका इंटेंसिटी भी थोड़ा ज़्यादा रख दिया है, टेक्स्ट से इसे पढ़ने में नहीं आ रहे हैं, और मैंने इसलिए ऐसा किया हूँ कि मुझे बस आपको ये चीज़ समझाना है, इसे परफेक्टली नहीं करना है। ओके, सो अभी हम यहाँ पे वो 3D वाला एनिमेशन बनाने वाले हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे इफेक्ट कंट्रोल में 3D या कर तो बेसिक 3D सर्च कर देना है और ये वाले इफेक्ट को यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। देन आपको ये सब कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाएंगे बेसिक 3D का इफेक्ट्स के अंदर, जस्ट लाइक दिस। और आप यहाँ से इसका कंट्रोल्स कर सकते हैं, बट मैं आपको सही से दिखाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। की फ्रेम्स के लिए तो आपको इस जगह पे करना पड़ेगा, और आपके की फ्रेम्स को स्मूथ बनाने के लिए उनमें ease in and out apply करने के लिए आपको टाइमलाइन की जरूरत पड़ेगी। ओके, सो अभी मैं इसे थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ, जस्ट लाइक दिस. ओके, और अब यहाँ पे मैंने इस बेसिक 3D इफेक्ट का swivel, tilt and distance to image इन तीनों को एनिमेट कर दिया। तो अभी सबसे पहले आपको इस तरीके से इनका प्रॉपर्टी चूज करना है कि किस तरीके से घूमते हुए आने वाले हैं, और डिस्टेंस टू इमेज को भी आपको स्टार्टिंग में बहुत ही दूर रखना है। देन मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ से यहाँ तक आते हुए मेरा जो स्क्रीनशॉट था वो यहाँ पे अपीयर हो जाए। तो इसके लिए मुझे सबसे पहले इसका जो डिस्टेंस है उसे कम करना होगा और मेरे कैमरे के पास इसे लाना होगा। देन आप टिल्ट को भी नॉर्मल कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देन स्विवल को भी आपको नॉर्मल कर देना है, ऑलमोस्ट नॉर्मल, एकदम से नॉर्मल नहीं, ताकि आपको फेक सी फीलिंग दे। ओके, अभी ट्रांसफर मुझे कोई सी कोई जरूरत नहीं उसका, तो ऑफ कर देता हूँ। और एक इफेक्ट यहाँ पे स्पेकुलर हाईलाइट जो कि बेसिक 3D के अंदर ही आपको मिल जाता है। इससे आप क्या कर सकते हैं, अगर आप इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पे एक सेकंड दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं आपको एक लाइट सोर्स लेफ्ट साइड में दिख रहा है, जो कि जब जब हम इसे रोटेट कर रहे हैं ये लाइट यहाँ पे दिख रही है। स्पेकुलर लाइट को भी आप ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं अपने मुताबिक। तो अभी हम इसे एक बार प्ले करते हैं जब हमने इसे एनिमेट किया है। तो ये कुछ इस तरीके से अभी जो एनिमेशन हमने बनाया था यहाँ पे अप्लाई हुआ है। तो मैं भी चाहता हूँ कि ये थोड़ा इस तरीके से दिखे और फिर यहाँ पे थोड़ा सा ये लेफ्ट को मुड़ जाए कुछ इस तरीके से।
देन ये कुछ इस तरीके से हुआ। देन इस तरीके से आप इसे एनिमेट करते हुए की फ्रेम्स को ऐड कर सकते हैं। मैं थोड़ा इसे ज़्यादा ही एनिमेट कर रहा हूँ ताकि आपको इसका फंडा सही से समझ आ सके। ओके, तो मैं ये चाहता हूँ कि बस यहाँ तक आने के बाद ही मेरा जो स्क्रीनशॉट यहाँ पे अपीयर हुआ था वो पीछे चला जाए। तो उसके लिए मुझे सिंपली सबसे पहले तो इसका जो एनिमेशन था उससे चूज करना है। सबसे पहले इसका जो मूवमेंट होने वाला है या कहते तो एनिमेशन इसमें अभी ऐड होने वाला है, नीचे जाते समय उसे चूज कर देना है। देन आपको इसका डिस्टेंस को इंक्रीज कर देना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो एनिमेशन था वो कुछ इस टाइप से बन चुका है अभी। तो यहाँ पे मैंने इसे थोड़ा ज्यादा रोटेट कर दिया है ताकि आपको टिल्ट रोटेशन ये जो मूवमेंट वगैरह हो रहे हैं यहाँ पे इनके बारे में समझ आ सके। तो अभी जो एनिमेशन है हमारा ये थोड़ा स्पीड में हो रहे हैं, जर्क हो रहे हैं स्पीड में। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली इन तीनों फ्रेम्स को सिलेक्ट करके स्टार्टिंग के तीनों फ्रेम्स उन पे राइट क्लिक करूंगा और की फ्रेम असिस्ट के अंदर एज आउट को चूज करूंगा, जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट एफ नाइन। और अगर आप मैक यूज करते हैं तो कमांड शिफ्ट एफ नाइन। तो सिंपली आपको यहाँ पे ये चूज करना है। अगर आप चाहो तो कुछ इस तरीके से अपने एनिमेशन को स्मूदर बना सकते हो। और सेकेंड पे मैं एज इन चूज करूंगा और जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो एनिमेशन था वो अभी वो काफी ज्यादा स्मूथ बन चुका है। और इन तीनों पे भी आप एज आउट एंड इस पे अभी एज इन भी चूज कर सकते हो। और बस अभी आपको कंट्रोल और कमांड एस प्रेस करना है अपने कीबोर्ड पे और ये सेव हो जाएगा। और अभी यहाँ पे आपको वो सेम एनिमेशन नजर आएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अभी अगर मैं इसे रेंडर भी कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही जल्दी से एकदम फटाक से रेंडर हो गया। इतना भी हेवी चीज़ ये नहीं है, बस After Effects कंपोजिशन है और इस पार्ट को भी After Effects रेंडर करेगा। तो यहाँ पे हमारा कंपोजिशन थर्टी एफपीएस का था, तो वो वाली वीडियो जैसी स्मूथनेस यहाँ पे नहीं आएगी। और अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको एक बहुत ही अच्छा सा टिप देने वाला हूँ मैं। ये जो 3D का काम हमने यहाँ पे किया है बेसिक 3D को लेकर, अगर आप चाहो तो इसे ना करके सिंपल सा बेसिक 3D भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, की फ्रेम वगैरह के झमेले में ना पड़ते हुए। यहाँ पे आपको सिंपली एनिमेशन प्रीसेट्स के अंदर जाना है, वाला सा जूम टम्बल, इसे बस यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। और अभी जैसे कि आप देख सकते हो ये जो एनिमेशन था ये ऑलमोस्ट उसी टाइप का ही एक सिंपल सा थ्री डी एनिमेशन आपको बना के दे देगा, वही सेम बेसिक थ्री डी के साथ जिसे हमने वहाँ पे यूज किया था अभी अभी। तो बस यही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसे यूजफुल टिप्स ट्रिक्स ट्यूटोरियल्स वाली वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।